इलेक्ट्रिक साइकिल्स धीरे धीरे इंडिया में इलेक्ट्रिक साइकिल्स का ट्रेंड बढ़ता जा रहा है और हमारे यूथ में इलेक्ट्रिक साइकिल्स काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होती जा रही हैं। जो लोग लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं, उनके लिए इलेक्ट्रिक साइकिल्स एक बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकती है। इंडियन मार्केट में जब भी आप इलेक्ट्रिक साइकिल परचेस करने जाएंगे तो आपके दिमाग में अक्सर ये सवाल पैदा होगा कि आखिर कौन से ब्रांड की इलेक्ट्रिक साइकिल हमें परचेस करनी चाहिए, क्योंकि ब्रांड्स तो काफ़ी सारे हैं लेकिन कुछ ही ऐसे ब्रांड्स हैं जो आपको अच्छी क्वालिटी की इलेक्ट्रिक साइकिल डिलीवर करते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको वो पांच इलेक्ट्रिक साइकिल्स के ब्रांड्स बताने वाला हूं या फिर वो पांच इलेक्ट्रिक साइकिल्स बताने वाला हूं जो आपको सच में वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करते हैं और उन साइकिल्स के साथ आप विदाउट एनी हेजिटेशन जा सकते हैं। अब इलेक्ट्रिक साइकिल कैसे काम करती है, किस मैकेनिज्म पर काम करती है, ये तो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताने वाला, क्योंकि यूट्यूब पर काफ़ी सारी वीडियोस अवेलेबल हैं इस टॉपिक के ऊपर। इस वीडियो में हम सिर्फ फोकस करने वाले हैं on top five best electric cycles in India. So let's start the video. So number पाँच पर मैंने रखी है Nuze i3 brand की तरफ से आने वाली इलेक्ट्रिक साइकिल को। इस इलेक्ट्रिक साइकिल में आपको लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है। इनफैक्ट हर एक इलेक्ट्रिक साइकिल में आपको लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है, because इसी बैटरी की वजह से हम इलेक्ट्रिक साइकिल को चार्ज कर पाते हैं और किसी भी इलेक्ट्रिक साइकिल में लिथियम आयन बैटरी सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। लेकिन लिथियम आयन बैटरी उतना मैटर नहीं करता जितना एम्पियर आवर मैटर करता है, because किसी भी लिथियम आयन बैटरी का जितना ज़्यादा एम्पियर आवर होगा उतना ही लिथियम आयन बैटरी लंबे समय तक चलेगी। मेरे कहने का मतलब ये है कि जितना ज़्यादा एम्पियर आवर होगा उतनी ही ज़्यादा देर तक लिथियम आयन बैटरी चार्ज रहेगी, यानी बैटरी डाउन नहीं होगी। उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। वैसे इस इलेक्ट्रिक साइकिल में जो आपको लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है वो आपको 5.2 एम्पियर आवर की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है, जो फुल चार्ज होने में चार घंटे का समय लेती है। और एक बार फुल चार्ज होने पर ये लिथियम आयन बैटरी आपको 29 किलोमीटर की राइड डिलीवर करती है पर चार्ज। दोस्तों, इस इलेक्ट्रिक साइकिल में आपको 27.5 इंचेस के टायर्स और 18 इंचेस की फ्रेम देखने को मिलती है, जिसकी वजह से साढ़े पाँच फीट से लेकर छः फीट के हाइट में जितने भी लोग हैं उन सब के लिए ये इलेक्ट्रिक साइकिल एकदम सुटेबल है। ये सिंगल स्पीड इलेक्ट्रिक साइकिल है, यानी कि नॉन गियर इलेक्ट्रिक साइकिल है। इसमें आपको 250 वाट की BLDC motor देखने को मिलती है। इसके फ्रंट एंड रियर दोनों भी व्हील्स पर आपको डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलते हैं। रही बात वारंटी की, तो ब्रांड आपको इस इलेक्ट्रिक साइकिल के मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स पर आपको लिमिटेड टाइम वारंटी प्रोवाइड करता है। फ्रेम पर आपको दो साल की वारंटी प्रोवाइड करता है और इसकी बैटरी और इसकी मोटर पर आपको दो साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। और इस इलेक्ट्रिक साइकिल के साथ आपको मड गार्ड नहीं मिलता है। वैसे ये इलेक्ट्रिक साइकिल आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास मिलती है और इसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। नंबर चार पर मैंने रखी है Hero Lectro C six I E electric cycle को, जो आपको मिलती है 5.8 Ampere hour lithium ion battery के साथ, जो फुल चार्ज होने में चार घंटे का समय लेती है और एक बार फुल चार्ज होने पर आपको 30 किलोमीटर की राइड प्रोवाइड करती है। इसमें भी आपको 250 वाट की बीएलडीसी मोटर देखने को मिलती है। ये electric cycle आती है 700 सी इंचेस टायर्स और 18.5 इंचेस फ्रेम के साथ, जिसकी वजह से जिनकी हाइट 5.11 फीट से लेकर 6.1 फीट के बीच में आती है, उन सब के लिए यह साइकिल एकदम सुटेबल है। इसमें आपको फ्रंट सस्पेंशन भी देखने को मिलता है और ये एक गियर साइकिल है, इसमें आपको सेवन गियर्स मिलते हैं। इसमें भी आपको ड्यूअल डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलते हैं। ब्रांड आपको इस साइकिल की फ्रेम पर लाइफ टाइम वारंटी प्रोवाइड करता है और इसके इलेक्ट्रिकल पार्ट्स पर आपको दो साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। और ये electric cycle आपको अड़तीस हज़ार रुपये के आसपास मिलती है और इसकी भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। नंबर तीन पर मैंने रखी है WaltX Spark seven brand की तरफ से आने वाली electric cycle को, जो आपको मिलती है 27.5 इंचेस टायर्स और 18 इंचेस फ्रेम के साथ, जिसकी वजह से ये electric cycle उन लोगों के लिए सुटेबल है जिनकी हाइट साढ़े पाँच फीट से लेकर छः फीट के बीच में आती है। और ये एक गियर साइकिल है, इसमें आपको सेवन गियर्स देखने को मिलते हैं और इसमें आपको 10.4 एम्पियर आवर की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है, जिसे फुल चार्ज होने में कम से कम चार घंटे का समय लगता है और फुल चार्ज होने पर ये लिथियम आयन बैटरी आपको 80 किलोमीटर्स की फुल राइड डिलीवर करती है पर चार्ज। इसमें भी आपको 250 वाट की बीएलडीसी मोटर देखने को मिलती है। इसमें भी आपको ड्यूअल डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलते हैं। ब्रांड आपको इसकी फ्रेम पर दो साल की वारंटी और इसकी फॉर्क पर भी आपको दो साल की वारंटी प्रोवाइड करता है और इसकी बैटरी और इसकी मोटर पर ब्रांड आपको एक साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। हालांकि इस साइकिल में आपको मडगार्ड नहीं मिलता है, लेकिन ये साइकिल आपको चालीस हज़ार रुपये के आसपास मिलती है और इसकी भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप इसे भी चेकआउट कर सकते हैं। सो नंबर दो पर जो मैंने साइकिल रखी है वो आपको मिलती है Ninety One ब्रांड की तरफ से, जो आपको मिलती है 27.5 इंचेस नायलॉन टायर्स और 17 इंचेस फ्रेम के साथ, जिसकी वजह से ये भी साइकिल उन लोगों के लिए सुटेबल है जिनकी हाइट साढ़े पाँच फीट से लेकर छः फीट के बीच में आती है। अब ये एक नॉन गियर साइकिल है, यानी कि इसमें आपको गियर्स देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन इसमें आपको 6.36 एम्पियर्स आवर्स की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है, जो कि फुल चार्ज होने में 3.2 आवर्स का समय लेती है और फुल चार्ज होने पर आपको 35 किलोमीटर्स की राइड डिलीवर करती है। इसमें भी आपको 250 वाट की बीएलडीसी मोटर देखने को मिलती है। ये भी electric cycle आती है ड्यूअल डिस्क ब्रेक्स के साथ। ब्रांड आपको इस electric cycle की बैटरी और इसकी मोटर पर दो साल की वारंटी प्रोवाइड करता है और इसके इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल डिवाइसेस पर एक साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। इसमें भी आपको मडगार्ड देखने को नहीं मिलता है, इसके साथ आपको मडगार्ड नहीं मिलता है। ये electric cycle आपको चौंतीस हजार रुपए के आसपास मिलती है और इसकी भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, नंबर एक पर मैंने रखी है Emotorad X1 brand की तरफ से आने वाली साइकिल को, जो आपको मिलती है 16 इंचेस स्टील एलॉय फ्रेम और 27.5 इंचेस नायलॉन टायर्स के साथ, जिसकी वजह से ये electric cycle उन लोगों के लिए सुटेबल है जिनकी हाइट साढ़े पाँच फीट से लेकर छः फीट के बीच में आती है। अब ये एक नॉन गियर electric cycle है और इसमें आपको 7.6 65 एम्पियर आवर की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है, जो कि फुल चार्ज होने में चार घंटे का समय लेती है और फुल चार्ज होने पर ये लिथियम आयन बैटरी आपको 40 किलोमीटर्स की राइड डिलीवर करती है पर चार्ज। ये electric cycle भी आपको ड्यूअल डिस्क ब्रेक्स के साथ मिलती है। इसमें भी आपको 250 वाट की मोटर देखने को मिलती है, बीएलडीसी मोटर। और ब्रांड आपको इस electric cycle की बैटरी पर दो साल की वारंटी, इसकी मोटर पर एक साल की वारंटी और इसके चार्जर पर छः महीने की वारंटी प्रोवाइड करता है। ये electric cycle हमारी लिस्ट की सबसे best electric cycle है, इसलिए मैंने इसे अपनी लिस्ट में नंबर एक पे रखा है। और ये सबसे सस्ती है, यह आपको सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास मिलती है। और इस electric cycle के साथ वैसे आपको मडगार्ड नहीं मिलता है, लेकिन हाँ, इसमें आपको जो लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है वो रिमूवेबल लिथियम आयन बैटरी है, यानी कि आपको बैटरी को चार्ज करने के लिए पूरी साइकिल ले जाने की जरूरत नहीं है। आप बैटरी को सेपरेटली निकाल के उसे सेपरेटली चार्ज कर सकते हैं। सो, ये इस साइकिल की सबसे खास बात लगी है मुझे। अगर आपको कोई electric cycle परचेस करनी है बजट रेंज में, तो मैं आपको ये electric cycle हाईली रिकमेंड करूंगा परचेस करने के लिए। इसकी भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे top five best electric cycles in India. Thanks for watching.